जैहिन दोस्तों वेलकम टो माई चैनल राजीव इन्फोटेक आज के इस वीडियो में मैं 6 जुलाइद 2019 को जो जैसे सी CPT के एक्जाम हुआ उसके बारे में आप लोगों को बताऊंगा और साथी साथ उसका सोलुशन भी आप आप लोगों में करके दिखाऊंगा तो पहला कोशन एमस वर्ट से था जो कि आप देख सकते हैं स्क्रीन में कि यह पांच लाइनों का एक पैरेग्राफ था जिसको आपको टाइप करना था जो कि काफी इजी था इसको आप बहुत आसानी से बहुत ही जल्दी टाइप कर सकते हैं तो अगर मैं इसका सिर्षक पर जाओं तो इसका सिर्षक का नाम है आत्म सम्मान और अगर आप देखेंगे सिर्षक को तो यह सिर्षक आपका बोल्ड में लिखा गया है तो आपको सिर्षक को बोल्ड में लिखना है और साथी साथ देखिए यह अंडरलाइन भी किया करना और दूसरा आप प्रक्रक्रन देखेंगे तरह आप जस्टीफाइड है तो आपको इसको टाइप करके जस्टीफाइट भी करना है यह करना नहीं भूलिएगा आप लोग तो यह परग्राफ आप लोग ज्यादस ज्यादस पांच ये-10 मिनिट में राम से टाइप कर सकते हैं इसमें आप लोग कोई दिक्कत नहीं आएगा और अगर आप यह अच्छा से टाइप कर लेते हैं और टाइप करने जब आप टाइप करें के तब कुछ बात होगा ध्यान रखना है यसी कुछ सब्द होते हैं जो तो अलग टाइप के होते हैं जैसे कि यहां पर एक वर्ड विक्तिकत तो इसमें कुछ जो करेक्टर्स हैं व तो यह सब में आपको काफी धियान रखना है टाइप करने के टाइम में ताकि इसमें कोई गलती नहीं हूँ तो आए नेक्स कोईशन की तरफ में चलते हैं जो कि एमेस एक्सल से हैं तो आप इस डेटा को अपने स्क्रीन में देख सकते हैं तो यह भी कुछ ज्यादा हाड नहीं है इसी है लेकिन जब आप इसे टाइप करने ही जाहिएगा ऐसे एक्सल में तो कुछ बातों की राटना जीसे कि इस में पहला जब हो आपका मुश्ड पूरा और इसका जो सीर्शक है वह सेंट्र ग्लाइंड तो यह सब चोटी चोटी बाते हैं जो आपको ख्याल रखना है इसमें आपको गलती नहीं करना है और दूसरा जितना भी उपसिर्शक है अगर आप देखेंगे जिसे की नाम हो गया बद्ध हो गया और मुल वेतन और यहां पर यहां पर यहां आत्रा भजता है ट्रेवल एलाउंस और यहां पर यहां पर भविश्य निदी है प्रोविडेंट फंड तो अगर आप इनको धिहान से देखिएगा तो यह सारे उपसिर्शक जो है यह आपका है टोप एलाइंड है यह तो इस बात को ख्याल रखना है इतना उफ्सिर्शक सब टोप एलाइंड तो यह सब बातों का भी आपको ख्याल रखना विस अब गल्थी करें guys कुंछ नम्र यहां से भी कट सकता है तो जब मैं इसका सलूइशन आप लोगों दिखा दूँ आप बताऊंगा तो मैं दिखा दूँगा कि यह सब कहां पर है और साती साती यहां पर देखिएगा कि जैसे यात्रा भटता हो गया भाहुष्य ने दी हो गया इसमें रैप टेक्स्ट का इस्तेमाल किया गया है तो आपको इसको रैप ऐलािनद hacia Yep तो आपको ही दोना क्योंको लॉफ्ट ऐलाइन करना है और जो मुल वेतन का जो कॉलम है यह आपका सेंटरड ऐलाइन है को कॉर्फ गल्टी गलती हो सकता है तो आप लोग द्यान दिजैगा कि कॉनë सा Center-Aligned, क्योंसा Left aligned, क्योंसा Right aligned , यह को, यह पनी Все सब्सक्राइब करते हैं तो यही तो हो गए टैपिंग का बात और दुसरा Just कॉशन में आप लोगों कहा गया की यात्रह भध्ता, और भयषय नहीं देन निकालना ना है सुत्र का इस्तमाल करते हुए तो यहां सुत्र का मतलब होता है फॉर्मला का आप लोग को इस्तमाल करना है तो जहां पर भी फॉर्मला आ जाता है कि आपको फॉर्मला का स्टार्ट करना पड़ेगा नहीं तो आपका गलत हुजाएगा अगर आप बिनना इक्वल टो के स्टार्ट करेंगे तो जैसी कि इसमें आपका यात्रा भत्ता कहा गया है साथ प्रतिसत निकालने के लिए तो आप क्या करेंगे यहां पर की सेवन परसंत निक्या निकालना है तो आपको सब्सक्राइब का पोड़ेंगा तो मुल वेतन के साथ मुल्टिप्लाइप करना पड़ेगा तो मुल्वेतन का सेल है जीसे कि इसमें 60,700 लिख्या हुआ है इस सेल को आपको यहां पर स्लेट करना है यानि 7% परसेंट इंटू उसके बाद कुछ को सेल को स्लेट करना है और इंटर दबा देना है तो आपका आंसर आ जागा यात्रा भथता फिर आप क्या करेंगे उसको नीची तक ड्राइग कर द और 5% लिखेंगे और उसके बाद मल्टिप्लिकेशन के शायन देंगे और मूल वेतन के साथ इसको मल्टिप्लाइब करतेंगे यानि कि यहां पर आप लोग को इसको यहां पर सेलेक्ट करना पड़ेगा इस सेल को और इंटर दबाना पड़ेगा याद रेखिएगा आपको सेलेक्ट करना है टाइप नहीं करना है मूल वेतन को और इसको बाद नीचे दर ड्राइक कर देना है इसको तो सबका प्रोविडेंट फ़र निकल गया जाएगा तो यह भी करने में आप लोगों पांस से देस मिनिट का टाइम लग जाएगा अपसी के अंदर आपका हो जाएगा है और अगर आप यह कर लेंगे तो आपको 25 मार्ग आराम से आ सकता है मैं से अक्सल में घौओ अब तो चली हमसे अक्सल का सोलुईशन स्टाट करते हैं ओस्टो अगराब जैसे मैंने कहा था हम लोगा जो पहला रों है वह उन्योंके मर्जंग से नेर में तो सबसे ना पहले तो आपको पहला को स्लेक करके इसको मो मर्जंग center करना पड़ेगा खिया पहला रोफ मर्ज ज questa अच्छा कुण तो मेर्जमि जाएगा नियानीति मर्जम्च के ऊपवर आपको जाएगा मेर्जन सेटर लिखा गया तो आपको इस सिल को स्बेकर करके मर्जन्स एंटर को क्लिक करना यह तो ही कि और उसके बाद जितना भी उपसिर्शक है यानि की सेकेंड रों कि और हम लोगा तो सबसे पहला बात आपका टॉप एलाइंड है कु permett & लेकिटॉप एल्लाइन का बटन यहonte कि मैं सैकल कर रहा हूं या और ठालियंण का बटन है तो आप जखेर को सेल ईकुझer करके टौब ना बतन गो जड़ करना एक तो वह सारी रोट पले यह अ है उसके बाद दिखिए सेंटर Pro RE complexity basic तो देखिया सेंटर रॉलायन का बटन है तापको इसको सटेट करके सेंटर राएन पखण देना है और यह पहला दो कॉलम है यह आप लोग का लेफ्ट एलाइंड है तो इन दोनों को स्लेट करने के बाद आपको इसको लेफ्ट एलाइंड कर देना है कि देखिए लेफ्ट एलाइन का बटन यह आला है जब मैं सर्क्ल कर रहा हूं कि उसके बाद एक ही मूल वेतन का जो कॉलम है यह आपका सेंटर एलाइंड है तो आपको इसको सेर्ट करने के बाद सेंटर एलाइंड कर देना है और आप इस एक बात का ख्याल रिखेंगा कि जब भी आफ और मेटिंग करेंगे तो आप लोगों को क्रेक्ट फन्मेटिंग करना है और यह बहुत जहुरूरी है क्रेक्ट फन्मेटिंग करना क्यूंक्य अगर आपका एक फॉल मार्क नहीं मिलेगा इस बात कह प्याल रगाना तो आपको करेक्ट फ्रमीटिंग आस करना है तो चलिए अभी फॉर्मला का इस्तमाल करते हुए हम लोग यात्रा भत्ता और होई से नीदी निकालते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने करना है और उसके साथ सब्सक्राइब करना है और उसके साथ 7 परसेंट लिखना है और उसके बाद आपको मल्टिप्लिकेशन का साइन देना है और आपका जो मुल वेतन का जो सेल है उसको स्लेट करना है और इंटर दबा देना है तो आपको यात्रा भत्ता निकल गया जाएगा उसके बाद आपको नीचे तक ड्राइग कर देना है तो देखिए सब लोगों का यात्रा भत्ता निकल क्या गया है सोक के बाद आपको वह कुछ से नीधी आनि की प्रोविडन्स पर निकालना ना था देखे प्रोविडन्स पर यहां पर फाइब परसेट द दिया गया है मोग है है जब आकि क्या करेंगे यहां पर तो देखिए सबका प्रोविदेंट फंड यानि कि भॉयूसे निदी निकल के आ गया है तो हम दोंग ने फॉर्मॉला का इस्तवाल करते हुए यात्रा भात्ता भॉयूसे निदी निकल दिया और उसके बाद इसको आप सेप कर दिजी नेक्स कोर्चेन हम लोके MS पॉरपोइंट से है इसमें कहा गया कि हमें चार शायडों का प्रेजनेशन बनाना है और स्लायडों का इंस्ट्रक्षन नीचे दिया गया है तो आपको इस बात का खियाल रखना है कि आपको चारी Ox City का प्रेजनेशन बनाना है ना उसे एक ज्यादा ना उसे कम तो पहला कोशन में आप लोग को स्वागतम लिखना है तो यह काफी इजी है आप लोग इसे आसा नहीं सकते हैं और लेकिन आपको इस बात का ख्याल लटना है कि जिस वागतम लिखा गया है यह आधा मौ लिखा है लास्ट में तो आपको लटने का मंदब जो दिया घया है जैसा दिया गया है आपको वैसा ही टाइब करना कि नीए कि अधा मोगना पूरा म्नोग को नहीं लिखना इस बात का खिर लग रखना है कि आप jewelry में दिया रहेगा आप लोग को वैसे टाइब कर ना बात अगर आप इसका कॉशन व और फोर तो काफी जी वह आप लोग आसानी से कर सकते हैं और इसमें चार्ट भी आपको बनाना है इसको नमबर थर्ड में तो आपको बार या चार्ट दोनों में से कोई एकी चार्ट बनाना है इस बात का आपको ख्याल लगना है दोनों चार्ट मत बना दीजेगा आपको एक चार्ट बनाना है कोशन के नुशर आप कोशा से विद्धा जानक लेगा आप अब अचार्ट बना सकते हैं तो चली MS PowerPoint का question number second का solution करते हैं इसमें हमें कहा गया कि MS Word में लिखे गया नुचेट को सीर्सक से दुसरे slide में प्रोविस्ट करें तो आप आपने जो भी MS Word में टैप किया वा होगा उसको second slide में हमें insert करना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको PPT में जाना है और second slide को चूज करने के बाद insert में जाना है और object को क्लिक करना है क्लिक करने के बाद create from file को क्लिक करना है फिर browse को क्लिक करना है और उसके बाद आप लोग का computer में जहां पर भी हो सेव होगा तो आपका CDEF कोई भी एक drive में सेव हो सकता है यह आप आप लोग के इंस्ट्रक्सर से पूछ सकते हैं कि यह कहां पर सेव हो रहा है आप लोग जो भी काम कर रहे हैं और इसके अंदर जो होगा आप को उसको चूस करना पड़ेगा कि उसके बाद यह इंसर्ट हो पाएगा तो जैसे कि मैंने डीक्सटॉप में सेफ कर रहा है तो मैं参स् Powन करेंसिट करों नहीं से अर्टिक्सटोप के ऑंदर में रोके दबाऊंगा तो मेरा जो भी में इस वट का फाइल होगा वो सेकंड स्लाइड में इंसर्ट हो जाएगा देखिए इंसर्ट हो चुका है और इसके बाद कोशन नमबर थाट की तरफ में चलते हैं तो कोशन नमबर थाट में कहा गया है कि MS Excel में प्रोविस्ट के गए डेटा के अनों सब पाइचार्ट अत्वा बार्ट चार्ट का निर्मान कर प्रोविस्ट करें तो आपको पाई या तो बार्ट चार्ट बनाना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको MS Excel और उसके बाद इंसर्ट में जाएं अ हुआ यहांसे बार्ट चार्ट को सिलेट करें और पहला जो आप्शन होगा आप उसे क्लिक करते हैं तो देखिए हम लोग का बार्ट चार्ट बन गया है तो देखिए इसमें इंगलीश और तोच्छ हिंदी में काफी प्रॉलम आता है तो जहां पर आपको लगए कि उसको हिंदी में चींज करना है तो आप उस डेटा को सलेट करके राइट क्लिक करें और यहां पे आपका arrest change का option आपको दीख रहा होगा कॉप इसको क्लिक करना है और इसको गुर्टिदीव में ले जाना में यह आपका एक्जाम में जुभी सर्वर में आप एक्जाम देगा पूरिस आपका प्रपॉल्म नहीं definite करना पड़े तो अगर आप इसका अलग से डीटा देना चाहते हैं तो आप डीटा लेबल में जाए और आउटसाइड एंड को स्लिट करें तो देखिए इसका जो बार है उसका डीटा आपको दीख रहा होगा यह आप अपने तरब से कर सकते हैं और आप सेब करना ना बूलें अब से हमेशा करते रहें ऑप अब डीटा बनाएं उसके बाद आपने जो चार्ट बनाया है आप इसे एक नए चार्ट सीट में डालें तो उसकी लिए आप औरॉप वोइकूमें राइ्ट क्लिक करें और यहां से इंसर्ट में जाए और यहां से चार्टि ऑप्शन को स्लिट करने के बाद के द्वा दें तो आपने चार्टी बन जाएगा साव सबलाए बनाया है आप अब से इहां से कट करें और इस नहीा चार्टषी में इसे पेस्ट करतें तो देखिए हम लोगा चार्ट यहां में पेस्ट हो चुका है अभी आप अपने पाउरपोइंट में जा सकते हैं और थर्ड को स्लेट करने के बाद इंसर्ट में जाएए फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट में जाएए फिर यहां से क्रेटरन फाइल को स्लेट करिए ब्राउज को स्लेट करिए और आपका फाइल जो भी आप की से वो बेगा तो दिखिए आपका जो चार्ट है वो इसमने इंटर्ट हो जाएगा कि आप देख सकते हैं इंसेट हो चुका है तो हम लोगा पीपीटी का भी काम पुरा हो गया है तो अगर आप इतना यह आप कर देंगे तो आपको इसमें 25 आउट आप 25 हराम से मिल जाएगा तो आइए नेक्स कोशन की तरफ में चलते हैं जो की इमेल का है इसमें कहा गया कि उपीक तीनों प्रसनों की उत्तर त्यार करने के बाद इमेल के माद्य हम से दिएगी पते पर प्रिक्षीत करें तो यहां पर तीनों प्रसन का मतलब हो रहा है आपका वर्ड और उसके बाद एक्सेल और उसके बाद पावर पॉइंट तो आपको तीनों कोशन को सॉल्फ करने के बाद इसका आपको अपने इमेल पर इसके अटेच करना है लगे माल इस बात करके ख्याल रखियेगा कि आप सबसे पहले पूरा सेप करना है उसको उसके बाद ही आप आप लोगो इसको attach करना है बिना save की attach नहीं करिएगा क्योंकि कोई फैदा नहीं होगा बीना save की attach करने के उसके बाद ही आप लोग उसे send करिएगा तो इसमें आप अराम से 25 नमबर उठा सकते हैं पूस इतना थोड़ा काम करने पर आप लोग जब email वाले box को click करिएगा तो लगबग कुछ इस तरह से format आपको दिखाई देगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है जहांपे subject लिखा रहेगा वहाँ पे आपको अपना login ID लिखना है यह 2 के नीचे में ठीक आपको subject नजरा रहा होगा आपको यहाँ पे अपना login ID लिखना है और subject के नीचे जो साधा रंग का जो जगा है इस जगा को हम लोग content बोलते हैं और इस content के अंदर आपको सबसे पहले अपना name लिखना है और उसके बाद अपना roll number लिखना है और उसके बाद आपको exam का date लिखना है यह लिखने के बाद आप लोग को क्लिक करना है attach का button को और जब आप attach के button को क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको ms word जो आपने बनाया है उसको इस लिट करना है और उसके बाद ms excel को और उसके बाद powerpoint को इस तीनों फाइले को attach करना है और उसके बाद ही आप लोग को इसको send करना है कि attach करने के बाद आप लोग को send करना है email कि इस बात का आपको ख्याल रखना है और और एक खास बात इसमें यह है कि आपको एक ही चांस दिया जाएगा email बेजने का तो बीना सेप कि आप लोग अपने डोकुमेंट्स को attach मत करिएगा सेप करने के बाद ही attach करिएगा क्योंकि जैसा मैंने कहा कि आपको एक ही चांस दिया जाएगा और वैसे भी टाइम बचेगा नहीं तो इसलिए अगर आप पहले से सीब करके रखेंगे तो ज्यादा अस वीद्या आप लोगों फेस नहीं करना पड़ेगा email बेजने के टाइम में ठैक्स पॉर वाचिंग माई वीडियो प्लीज मेरे वीडियो को सेयर भी करें लाइक भी करें और अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब भी करें थेंक यू